नमस्कार, प्रणाम। मैं हूं पुरुषोत्तम कुशवाहा, बेस्ट फार्मिंग में आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। आज हम आए हुए हैं प्याज के प्लॉट पे, जो कि अब ये कंद अपना बनाना शुरू कर दिया है। तो हम इसके बारे में आपको जानकारी देंगे कि अभी आप लोग इसमें क्या दे सकते हैं, जो कि मतलब कि जल्दी ये जो कंद का साइज है, जो इसका बल्ब का साइज है, वो जल्दी मतलब कि कैसे ग्रोथ करे। और तो सबसे पहले हम बता दें कि जिस किसी भी किसान का प्याज रोपाई से पचहत्तर से अस्सी दिन हो चुका है, जिसका मतलब कि अब बल्ब पकड़ना शुरू हो चुका है। आप सब देख सकते हैं, देखिए सबका जो है कि बल्ब पकड़ना अब शुरू हो चुका है। तो इस स्टेज इस इस स्टेज में हम आपको बताते हैं कि आप कौन सा दवा इसमें स्प्रे करें। तो सबसे पहले हम लोग को प्याज में ये देखना होता है कि मान लेते हैं कि ये ऊपर से जो है पत्ता है ये झुलस रहा है, आप सब देख सकते हैं। तो ये अब लास्ट स्टेज में है, इससे कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले हम लोग को ये देखना है कि जो बीच में ये जो ये तीन चार जो है ये जो फेंका हुआ है, ये जो है कि आपका अच्छा होना चाहिए। जैसे कि ये इतना है, आप देख सकते हैं, ये पूरा ऊपर से लेकर ग्रीन है। और ये जो साइड का जो पत्ता है, ये जो देखिए ये पीलापन होते होते ये सूख रहा है, यानी कि इसका जो रस है, इसका जो एनर्जी है, अब ये जो है कि बल्ब बनाने में जा रहा है। तो आप लोग जब पचहत्तर से अस्सी दिन हो हो जाएगा तो उसमें आप लोग एक लिहोसिन दवा आता है, जिसको आप दो एम एल करके मतलब कि स्प्रे कर सकते हैं। और एक जो हम आपको दवा बताते हैं जिसका नाम है जीरो जीरो पचास करके आता है। देखिए यहाँ पे बहुत सारा प्याज का खेती लगा हुआ है। बक्सर जिला के सोआ पंचायत के सोआ गांव में हम अभी आए हुए हैं। तो आप लोग मतलब कि देख सकते हैं। तो इसका जो है कि आप लोग जीरो जीरो पचास जो एक लिक्विड फॉर्म आता है उसका आप लोग इस टाइम में छिड़काव करें। और लिहोसिन का ध्यान रहे कि प्याज लगाए हुए पचहत्तर से अस्सी दिन होने चाहिए, उससे पहले इसका छिड़काव नहीं करना है। ये दवा जो है कि आपको ये बल्ब बनाने में ज़्यादा मतलब कि फ़ायदा करता है। जो ऊपर लिहोसिन का काम ये है कि जो ऊपर इसका जो इसमें जो ग्रोथ अभी जा रहा है, इसका सारा जो है कि अब ये अपने कंद के मतलब कि आकार को, साइज को बढ़ाने में बहुत कारगर काम करता है। तो आप लोग इस बात को बहुत ध्यान से लें और दूसरे किसान को भी बताएं कि जब पचहत्तर से अस्सी दिन का आपका प्याज का फसल हो चुका है और वो बल्ब बनाने के कगार में है, तो आप ये दोनों दवा का ज़रूर स्प्रे करें, ताकि जो है कि ऊपर इसका ग्रोथ जो भाग रहा है उसको ये रोकेगा और जो सारा एनर्जी होगा इसका पत्ते का, वो जो है कि ये कंद बनाने में, बल्ब बनाने में वो आपका मदद करेगा।
तो हम आप सभी किसान से आग्रह करते हैं कि आप लोग जो है कि इस दवा का स्प्रे करें। और वीडियो यदि लाइक वीडियो यदि अच्छा लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और दूसरे किसान को भी ये वीडियो भेजें ताकि उनका भी फसल अच्छा हो सके। देखिए इस कंपनी का सुखसागर प्याज है और ये आपका अस्सी दिन हो चुका है। तो आप लोग ज़रूर ध्यान दें। और जिस जिस किसान का प्याज यदि पचहत्तर अस्सी दिन से पहले मतलब कि ज़्यादा मात्रा में इस प्रकार का आपको दिखे, ऊपर से जो है कि पत्ती जो है कि झुलस रहा है, देखिए इसमें जो है कि आप देख सकते हैं, देखिए ऊपर से जो है कि सूखना शुरू हो गया है और सब में शुरू हो गया है। यदि अस्सी पचासी दिन से कम का प्याज है तो उसमें जो है कि आप लोग एक और दवा उसको हम बता देते हैं कि आप आशा टॉप तीस ग्राम प्रति टंकी और उसके बाद में भाभिस्टिन आपको तीस ग्राम प्रति टंकी और उसके बाद आप एक पुड़िया जंप का भी इसमें इस्तेमाल करें। और हाँ किसान साथियों, गोंद के साथ जो है कि दवा को स्प्रे करें, क्योंकि बिना गोंद के किसान जो है कि दवा स्प्रे करते हैं और सारा जो है कि वो आधा जो है कि ये यहाँ से जो है कि आप इस पर स्प्रे कीजिएगा तो आधा जो है कि आपका दवा बर्बाद हो जाता है। तो आप लोग से किसान साथियों से आग्रह है कि कोई भी प्याज में यदि दवा स्प्रे करें तो उसमें स्प्रे का वीडियो यदि अच्छा लगे तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और दूसरे किसान को भी ये वीडियो भेजें ताकि उनका भी फसल अच्छा हो सके। देखिए इसका कलर साइज भी, और ये अक्षय सीड्स का सुखसागर प्याज है, ठंडी मौसम वाला प्याज है। और देखिए यह बल्ब, अब सभी प्याज जो है कि बल्ब बन रहा है, आप लोग देख सकते हैं। और ये दवा जब ये आएगा तो बहुत, जो हम इस वीडियो में दवा बताए हैं, यदि आप उसका छिड़काव करते हैं तो बहुत ज़्यादा मतलब कि आपको फ़ायदा होना होने वाला है किसान साथियों। तो आप लोग इस दवा का ज़रूर आप लोग प्रयोग करें और दूसरे किसान को भी मतलब कि बताएं कि उनका भी जो है कि प्याज का फसल अच्छा हो सके। धन्यवाद। अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।